हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन. मैं हूं अर्पित और आज हम जिस पोएम की समरी और criticalanalysis डिस्कस करेंगे वो है S.T. Coleridge की डिजेक्शन एन ओड। इस पोएम को कॉलरिज ने विलियम वर्ड्सवर्थ की एक फिलॉसफी के रिस्पॉन्स में लिखा है, तो जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं।
और हमेशा की तरह हम शुरुआत करेंगे इस पोएम की समरी से। The speaker recalls a poem that tell the tale of Sir Patrick Spens, यानी इस पोएम का जो स्पीकर है वो याद कर रहा है एक पोएम को जो कि कहानी सुनाती थी सर पैट्रिक स्पेंस की। In this poem the moon takes on a certain strange appearance. तो ये जो सर पैट्रिक स्पेंस वाली जो है, अ, पोएम है उसमें मून जो है एक सर्टेन स्ट्रेंज अपीयरेंस ले लेता है, यानी चंद्रमा एक अलग तरीके का, एक अजीब तरीके का दिखाई दे रहा है। दैट प्रीसेजेस, प्रीसेज का मतलब होता है कि किसी चीज़ की भविष्यवाणी करना, तो that presages the coming of a storm. तो इससे पता चलता है कि एक तूफान आने वाला है, यानी ये जो चांद की जो अजीब सी अपीयरेंस है उससे जो है ये भविष्यवाणी है या ये इस बात का संकेत है कि तूफान आने वाला है। The speaker declares that if the author of the poem, तो स्पीकर जो है ये डिक्लेयर कर रहा है कि अगर इस पोएम के ऑथर जो हैं possessed a sound understanding of weather, उन्हें वेदर की अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, then a storm will break on this night as well. तो आज रात भी तूफान आएगा। ठीक, देखिए ये पैट्रिक स्पेंस वाली जो पोएम है इसके अगर ऑथर को जो है अच्छी जानकारी है वेदर की, तो इनका कहना है कि आज रात को भी तूफान आएगा, क्योंकि जैसा चांद इस पोएम में जो है बताया गया है वैसा ही चांद आज रात भी दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है कि आज भी तूफान आना चाहिए। For the moon looks now as it did in the poem. देखिए यही बात कही गई है क्योंकि अभी चंद्रमा ठीक वैसा ही दिखाई दे रहा है जैसा कि इस पोएम में दिख रहा था। द स्पीकर विशेस एडेंटली, देखिए एडेंटली का मतलब होता है कि बहुत उत्साह से, तो स्पीकर जो है वो विश कर रहा है बड़े ही उत्साह से for a storm to erupt, कि तूफान आ जाए। उन्हें इंतज़ार है, वो बहुत खुश होंगे अगर तूफान आ जाए। और इसकी वजह क्या है? For the violence of squall might cure his numb feeling, क्योंकि जो है ये जो तेज़ आवाज़ होगी स्क्वैल की, स्क्वैल का मतलब होता है आंधी या हवा के साथ जो बहुत तेज़ शोर आता है, तो ये कह रहे हैं कि जो स्क्वैल होगा उसका जो आवाज़ होगी बहुत तेज़, might cure his numb feeling, तो हो सकता है कि ये तूफान जो है उनकी नम फीलिंग को ठीक कर दे। नम फीलिंग मतलब एक अजीब सा सब कुछ सुन्न हो जाने हो जाता है, तो, अ, बहुत अजीब सा आपको महसूस हो, तो ये नम फीलिंग है। तो इन्हें उम्मीद है कि अगर तूफान आएगा तो मेरी ये नम फीलिंग ठीक हो जाएगी।
He says that he feels only a dull pain. तो स्पीकर आगे क्या कह रहा है कि वो सिर्फ एक डल पेन महसूस करता है, a grief without a pang. तो ये दुख तो है लेकिन ये विदाउट पैंग है। पैंग का मतलब होता है वेदना। तो हालाँकि ये दुख है इन्हें, लेकिन इसमें कोई वेदना नहीं है। A constant deadening of all his feeling. और कैसा वो महसूस करता है कि जैसे लगातार उसकी सभी फीलिंग्स जो हैं वो मरती जा रही हैं। Speaking to a woman whom he addresses as O lady. तो उसके बाद वो एक, अ, कोई महिला है, कोई वुमन है जिससे वो बात कर रहा है और उसे एड्रेस कर रहा है, क्या करके संबोधित कह रहा है, ओ लेडी कह रहा है उसे। He admits that he has been gazing at the western sky all evening. तो इन महिला से वो कहता है कि वो इस बात को स्वीकार करता है कि वो पूरी शाम से जो है, शाम की पूरी इवनिंग ही उसने जो है वेस्टर्न आइज की ओर गेज करते हुए यानी देखते हुए घूरते हुए बिताई है। Able to see its beauty but unable to fully feel it. ठीक, तो हालाँकि वो समर्थ है, वो इसकी खूबसूरती को तो वो देख रहा है, लेकिन अनेबल है fully to full feel it, यानी वो पूरी तरह से इसको महसूस नहीं कर पा रहा है। खूबसूरती देख तो रहा है वो आसमान की, लेकिन वो उसे महसूस नहीं कर पा रहा है। He says that staring at the green sky will never raise his spirit. और वो कह रहे हैं कि जो ये ग्रीन कलर का सा स्काई दिख रहा है, अगर मैं इसको चाहे जब तक भी देखता रहूँ, ये कभी भी मेरी स्पिरिट को राइज नहीं करेगा, ये मुझे प्रेरित नहीं करेगा। For no outward forms can generate feelings, क्योंकि कोई भी आउटवर्ड फॉर्म ऐसे नहीं है, यानी हमारे बाहर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो कि फीलिंग्स को, भावनाओं को जनरेट कर सकती है। Emotions can only emerge from within, और जो इमोशन है वो केवल हमारे भीतर से ही जो है जनरेट होते हैं, इमर्ज होते हैं। बाहर की कोई चीज़ जैसे कि नेचर या और कुछ भी हमें जो है हमारी फीलिंग्स को, हमारे इमोशंस को जनरेट नहीं कर सकता है। देखिए यहाँ पर आपको ये बताना ज़रूरी है कि ये पोएम जो है, जो कि कॉलेज ने विलियम वर्ड्सवर्थ के जो है रिस्पॉन्स में लिखी थी। विलियम वर्ड्सवर्थ ने अपनी फिलॉसफी दी की दी थी कि हमें नेचर से इंस्पिरेशन मिलता है, नेचर एक जीती जागती चीज़ है जो हमें इंस्पायर करती है। जबकि कॉलरिज का कहना है कि ऐसा कुछ नहीं है, हमें कोई भी बाहर की चीज़ इंस्पायर नहीं कर सकती, हमें इंस्पिरेशन हमारे भीतर से मिलता है। और क्योंकि अब मेरे खुद के भीतर का इंस्पिरेशन और मेरे इमोशंस मर गए हैं, मेरा इमेजिनेशन ख़त्म हो गया है, तो बाहर चाहे जो कुछ भी हो मैं उससे इंस्पायर नहीं हो सकता। तो ये यही यहाँ पर ये कह रहे हैं, और ये असल में रिस्पॉन्स है will Wordsworth को, विलियम वर्ड्सवर्थ को, जो कि इनके बहुत अच्छे दोस्त थे। तो आइए आगे देखते हैं।
अकॉर्डिंग टू the speaker, यानी स्पीकर के अनुसार, we receive but what we give, कि हम वही रिसीव करते हैं जो हम देते हैं, यानी जो हमारे पास ऑलरेडी पहले से होता है, इस नेचर से हम वापस वही रिसीव कर सकते हैं। The soul itself must provide the light, और हमारी सोल जो है उसे ही वो लाइट प्रोवाइड करनी होती है, by which we may hope to see nature's true beauty, जिसके द्वारा हम नेचर की ट्रू ब्यूटी देख सकते हैं। तो देखिए यहीं पर अंतर है वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज की फिलॉसफी में। वर्ड्सवर्थ कह रहे हैं कि नेचर से हम इंस्पायर होते हैं, नेचर को देखते हैं, उससे हमें इंस्पिरेशन मिलता है, जो कि सभी रोमांटिक पोएट यही काम करते थे, नेचर से बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन लेते थे। और कॉलरिज क्या कह रहे हैं, कॉलरिज कह रहे हैं कि नेचर की भी ट्रू ब्यूटी हम तभी देख सकते हैं जब हमें हमारी सोल वो लाइट देती है जिससे कि हम उसे देख सकें। तो यानी कि असली खूबसूरती, असली चीज़ हमारे भीतर होती है। A beauty not given to the common crowd of human beings. तो देखिए यहाँ पर एक बार फिर से लाइन देख लीजिए, the soul itself must provide the light, यानी कि सोल को ही वो लाइट प्रोवाइड करनी होती है, by which we may hope to see nature's true beauty, जिसके द्वारा हम नेचर की ट्रू ब्यूटी देख सकते हैं। A beauty not given to the common crowd of human being, और ये एक ऐसी ब्यूटी है जो common crowd of human being यानी आम साधारण लोगों को नहीं मिलती है, उन, उनके पास नहीं होती, उन्हें नहीं दी गई होती है। और ये कौन, मतलब ह्यूमन बीइंग्स का क्राउड, ये किसे कह रहे हैं? The poor loveless ever anxious crowd, यानी ऐसे दुर्भाग्यशाली लोग जो जिनके जीवन में प्रेम नहीं है और जो एनेक्सियस क्राउड की तरह हमेशा रहते हैं। Calling the lady pure of heart, इसके बाद ये जो लेडी हैं, वो लेडी, उनको ये क्या कह रहे हैं, उन्हें कह रहे हैं pure of heart. The speaker says that she already knows, तो स्पीकर कह रहा है कि वो पहले से ही जानती हैं about the light and music of the soul, soul की लाइट और म्यूजिक के बारे में, which is Joy, जो असल में क्या है, जो है जॉय यानी कि खुशी। Joy he says marries us to nature, यानी कि जॉय यानी खुशी वो चीज़ है जो हमें नेचर से जोड़ देती है, thereby giving us a new earth and new heaven, और इस तरह से जॉय हमें देता है क्या, एक नई दुनिया और एक नया स्वर्ग। Undreamed of by the sensual and the proud, जिसके बारे में जो सेंसुअल और प्राउड लोग हैं वो सपने में भी नहीं सोच सकते या जिसे सपने में भी वो नहीं देख सकते। The speaker insist that, इसके बाद स्पीकर जो है वो इंसिस्ट करता है, देयर वॉज ए टाइम, कि एक ऐसा भी समय था, when he was full of hope, जबकि वो फुल ऑफ होप थे, बहुत आशाओं से भरे हुए थे। When every tribulation was simply the material with which fancy made me dreams of happiness. देखिए ट्रिबुलेशन का मतलब होता है कि कोई भी जो डिस्ट्रेस, इसका मतलब होता है डिस्ट्रेस। तो ये क्या कह रहे हैं कि एक वक्त ऐसा भी था जब मैं आशाओं से भरा हुआ था, फुल ऑफ होप था मैं, जब हर क्लेश भी जो था, हर जो विवाद होता था, कोई भी जो झंझट होता था, वॉज सिंपली द मटेरियल, वो असल में एक मटेरियल होता था विद विच, जिसके द्वारा fancy made me dreams of happiness, जिससे कि मैं अपनी कल्पनाओं से जो है हैप्पीनेस के सपने देख लेता था, यानी हर चीज़ में खुशियाँ ढूंढ लेता था। But now his affliction press him to the earth, लेकिन अब जो उनका एफ्लिक्शन है, यानी उनका जो दुख है, उनका जो कष्ट है, वो क्या कर रहा है, वो उन्हें धरती पर जो है पुश कर रहा है, प्रेस कर रहा है। He does not mind the decline of his mirth, और हालाँकि जो है वो अपने मिर्थ के डिक्लाइन को, यानी अपनी खुशी के कम होने की उन्हें चिंता नहीं है। But he can not bear the corresponding degeneration of his imagination, लेकिन इसकी वजह से उनके इमेजिनेशन में जो कमी आई है, उनकी कल्पनाओं की उड़ान जो रुक गई है, अब वो पहले की तरह कल्पनाएँ नहीं कर सकते हैं। ये जो है उनके लिए बहुत तकलीफ की बात है। क्यों? क्योंकि which is the source of his creativity, यानी इनका इमेजिनेशन जो था वही इनकी क्रिएटिविटी का सोर्स है, and his understanding of the human condition, और उसी इमेजिनेशन से वो ह्यूमन कंडीशन को जो है समझते हैं। That which enable him to construct, जो कि उन्हें समर्थ बनाती है कंस्ट्रक्ट करने में, यानी क्रिएट करने में, from my own nature all the natural man, यानी कि मेरे खुद के नेचर से, मेरे अपने भीतर के नेचर से मैं बाकी सभी नेचुरल चीज़ें बनाता हूँ, यानी अपनी पोएम में जो है चीज़ें क्रिएट करता हूँ, वो असल में मेरे भीतर ही है और वो असल में जनरेट होता है खुशी से और खुशी से पैदा होने वाले इमेजिनेशन से। तो खुशी कम हो गई, कोई बात नहीं, अब मैं खुश नहीं हूँ तो इसकी कोई चिंता नहीं है, लेकिन जो मेरा इमेजिनेशन चला गया है इस वजह से, उसकी वजह से अब मेरे अंदर की क्रिएटिविटी भी ख़त्म हो गई है। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बात ये भी बता दूँ कि विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कॉलरिज दोनों ही जो है अपने करियर के बाद के हिस्से में जो है इस प्रॉब्लम से जूझ रहे थे, और एस टी कॉलरिज ने इसे पहले महसूस किया कि उन्हें एहसास हुआ कि अब वो नेचर से पहले की तरह जुड़ नहीं पा रहे हैं और इस वजह से उनकी क्रिएटिविटी ख़त्म हो गई है, और तभी उन्होंने ये पोएम लिखी थी। ओड टू डिजेक्शन को बहुत ही, मतलब ये जो डिजेक्शन ओड है इसे बहुत ही दुखद माना जाता है। इसके स्टैंजा बहुत ही दुख भरे हैं, जिसमें कॉलरिज इस बात के लिए दुखी हैं कि अब जो है उनके अंदर वो आर्टिस्टिक वैल्यूज़ नहीं रह गई हैं, मतलब वैल्यूज़ तो हैं लेकिन अब वो एबिलिटी नहीं रह गई है पहले जैसी, जैसा कि वो पहला महसूस कर सकते थे।
Hoping to escape the viper thoughts that coil around his mind. इसके बाद जो है जो स्पीकर है वो उम्मीद करता है कि जो वाइपर थॉट्स हैं, देखिए वाइपर थॉट क्या है, viper is a kind of snake और थॉट मतलब विचार। तो ये जो सांप जैसे विचार जो कॉइल किए हुए हैं, कॉइल मतलब कुंडली मारना, कहाँ पर कुंडली मारे हुए हैं, इसके दिमाग में, स्पीकर के दिमाग में। तो वो चाहता है अब उससे बाहर निकलना, उन विचारों से वो बाहर निकलना चाहता है। The speaker turns his attention to the howling wind that has begun to blow. तो स्पीकर अपना ध्यान किस तरफ ले जाता है, हाउलिंग विंड की ओर ले जाता है जो कि अब बहने लगी है, ठीक, हवा चलने लगी है। हाउलिंग मतलब बहुत तेज आवाज़ की, गर्जना की आवाज़ के साथ बहने वाली हवा। He thinks of the world as an instrument played by a musician. फिर वो सोचता है कि ये दुनिया जो है एक क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है जिसे कोई म्यूजिशियन बजा रहा है। Who spins out of the wind a worse than wintry song. और इससे क्या हो रहा है, एक वर्स देन विंटरी सॉन्ग मतलब एक बहुत ही विंटरी मतलब विंटर, ठंड का सॉन्ग जो है जैसा बज रहा है उससे भी बहुत बेकार, तो मतलब कि एक अच्छा गीत नहीं बज रहा है। This melody first calls to mind the rush of an army on the field. ठीक, तो ये देखिए जो विंटरी सॉन्ग है ये, इसकी मेलोडी कैसा जो है फील दे रही है। तो ये ऐसा लग रहा है, दिमाग में ऐसे ख्याल आ रहे हैं जैसे कि कोई आर्मी जो है युद्ध के मैदान में जो है तेज़ी से दौड़ रही हो। अगर आपने कोई युद्ध वाली मूवी देखी होगी पहले ज़माने की, तो क्या करते हैं कि चार्ज चार्ज करके बहुत तेज़ दौड़ते हैं दुश्मन आर्मी की ओर, तो वैसा सा महसूस हो रहा है। क्वाइटनिंग, उसके बाद एकदम शांति हो गई है। It then evokes a young girl, और उसके बाद जो है एक छोटी लड़की है लॉस्ट एंड अलोन, जो कि कहीं खोई हुई है और बिल्कुल अकेली है। ये सब चीज़ें वो महसूस करते हैं। फिर ये अपना एक बार फिर से ख्याल बदलते हैं। It is midnight, यानी कि अब ये मिडनाइट का समय है, जैसा कि मतलब इस पोएम में इस वक्त मिडनाइट का टाइम है। But the speaker has small thoughts of sleep, लेकिन स्पीकर के मन में जो है सोने का कोई इरादा नहीं है। How ever he hopes, लेकिन फिर भी वो उम्मीद करता है that his friend, कि उसकी जो फ्रेंड है the lady, will be visited by gentle sleep, उसे जो है नींद आ जाए अच्छी, ये वो उम्मीद कर रहा है। And that she will wake up with joyful thoughts and light heart, और अगर ये अच्छी जेंटल स्लीप आ जाएगी, अच्छी नींद आ जाएगी, तो क्या होगा, फिर वो अगली सुबह उठेंगी जॉयफुल थॉट्स के साथ और लाइट हार्ट के साथ। कॉलिंग द लेडी, इसके बाद ये क्या कह रहे हैं, calling the lady friend devotedest of my choice. वो लेडी को कह रहे हैं कि वो क्या है, वो friend devotedest of my choice है, यानी मेरी चॉइस के प्रति डिवोटेड है। The speaker wishes that she might ever ever more rejoice, कि वो हमेशा हमेशा बहुत ही खुश रहे, ऐसी जो है ऐसा विश करते हुए लेडी को ये पोएम जो है ये ख़त्म करते हैं।
अब देखिए हम इस पोएम के criticalanalysis को देख लेते हैं। Dejection an Ode is English romantic poet Samuel Taylor Coleridge exploration of despair, joy and imagination. यानी कि जो पोएम है डिजेक्शन, ये English romantic poet S T Coleridge का जो है एक्सप्लोरेशन है किन चीज़ों का, डिस्पेयर का, जॉय और इमेजिनेशन का, यानी कि निराशा, दुख, खुशियाँ और इमेजिनेशन को जो है ये एक्सप्लोर कर रहे हैं इस पोएम में। Coleridge first publish Dejection in London Morning Post newspaper, यानी कि जो है, अ, इन्होंने जो है पहली बार इस पोएम को कहाँ पर पब्लिश किया था, लंदन के मॉर्निंग पोस्ट न्यूज़पेपर में 1802 में। Lost in a terrible dejection, a kind of numb, colourless hopelessness. और ये जो है क्या कह रहे हैं कि ये खोए हुए हैं कहाँ पर, एक डिजेक्शन में। डिजेक्शन का मतलब होता है निराशा या उदासी, जो कि एक तरह की नमनेस है, कलरलेस और होपलेसनेस है। The poem's speaker reflects that when a person in such a mood, तो ये पोएम जो है, पोएम का स्पीकर जो है वो ये रिफ्लेक्ट करता है कि जब एक व्यक्ति इस तरीके के मूड में होता है, the whole world looks blank and empty, तो उसे सारी दुनिया ब्लैंक और एम्प्टी दिखाई देती है। ब्लैंक और एम्प्टी दोनों का ही मतलब है खाली, जैसे आप कहते हैं ना फिल इन the blanks, तो खाली जगह को भरो, और एम्प्टी मतलब खाली होता ही है। It takes the complex powers of the imagination, और इसके लिए इमेजिनेशन की कॉम्प्लेक्स यानी बहुत ही जटिल पावर्स की ज़रूरत होती हैं। The speaker continues to make the outside world feel meaningful and beautiful, यानी कि इसके आगे स्पीकर कहता है कि इसके लिए इमेजिनेशन की बहुत ही कॉम्प्लेक्स पावर्स की ज़रूरत होती है, जिससे कि आउटसाइड वर्ल्ड को जो है मीनिंगफुल और ब्यूटीफुल महसूस किया जा सके और बनाया जा सके उसे जो है मीनिंगफुल और ब्यूटीफुल। तो अब हम इस पोएम की फॉर्म को देख लेते हैं। Dejection an ode is as its title suggest, यानी कि डिजेक्शन एन ओड जो है, जैसा कि इसके टाइटल से ही पता चलता है, एन ओड, ये एक ओड है, a lyrical exploration of a particular subject, और इसमें किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लिरिकल तरीके से एक्सप्लोर किया गया है। लिरिकल ऐसी पोएम को बोलते हैं जो गाई जा सकती है, ठीक। तो आज के गानों के जैसी पोएम होती है, जैसे हमारे गीत होते हैं फिल्मों के, उस तरीके की पोएम। तो ये क्या एक्सप्लोर कर रही है, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को। The poem is broken into eight irregular stanza, और ये पोएम जो है एट स्टैंजा की है, जो कि जिन, जो कि इरेगुलर है, यानी उनमें एक बराबर लाइन नहीं है, कोई स्टैंजा बड़ा है, कोई स्टैंजा छोटा है।
Each exploring a new development in the speaker's thought. और हर एक स्टैंजा जो है क्या कर रहा है, वो स्पीकर के थॉट में कुछ नया जो है डेवलपमेंट हो जाता है हर स्टैंजा में। Like most odes, this one doesn't stick to a particular stanza form और लेंथ। और जैसा कि ज़्यादातर ओड्स होती हैं, ये ओड जो है किसी भी पर्टिकुलर स्टैंजा फॉर्म या फिर लेंथ से नहीं जुड़ी रहती, यानी इस पोएम का ना तो कोई पर्टिकुलर स्टैंजा फॉर्म है और ना ही इसकी लेंथ निश्चित है। अब हम सबसे आखिर में इस पोएम के मीटर और राइम स्कीम को देख लेते हैं। It also doesn't use any predictable meter और राइम स्कीम, और इस पोएम में किसी भी प्रेडिक्टेबल यानी निश्चित मीटर और राइम स्कीम का इस्तेमाल भी नहीं किया गया है। Instead it shapes itself to fit the speaker's thought, बल्कि ये जो है अपने आप को केवल स्पीकर के थॉट के हिसाब से ही जो है उसमें फिट होने के लिए ही शेप की गई ये पोएम है, तो इसमें किसी भी मीटर और राइम स्कीम का यूज़ नहीं किया गया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये आपके लिए यूज़फुल है तो इसे लाइक करो और चाहो तो ये चैनल भी सब्सक्राइब कर दो।